हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel let's start coding coding करें बिना डरे। तो दोस्तों, आज मैं फिर आ गया हूं अपनी एक और नई वीडियो के साथ, जो कि मैंने TCS free course plus free certification के ऊपर बना रखी है। I hope आपको मेरी प्रीवियस वीडियो अच्छी लग रही होंगी, और अगर अच्छी लग रही हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ bell icon को प्रेस करें ताकि कोई भी लेटेस्ट वीडियो का update आप तक ज़रूर पहुंचे। और अगर आपने अभी तक मेरे telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी ज्वाइन कर लें ताकि कोई भी शॉर्ट टाइम courses का जो भी update आता है तो उसकी लिंक मैं अपने telegram चैनल पर प्रोवाइड करता हूं। तो चलते हैं आज के टॉपिक की ओर, जो कि हमारा है TCS free course plus free certification. तो दोस्तों, ये रही TCS की ऑफिशियल वेबसाइट, जिसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ कैटलॉग पे क्लिक करना है और उसके बाद अपने फील्ड सिलेक्ट करना है। तो मैं इंजीनियरिंग वाले बच्चों के लिए बता रहा हूँ, तो आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे courses मिलेंगे, तो ये पेड courses हैं आपके लिए। यहाँ पे प्राइजेस पे जाके आप free courses पे क्लिक कर सकते हैं। तो ये सारे free courses हैं। उसके बाद आप यहाँ पर सेकंड पेज पे जाके और भी courses देख सकते हैं। तो मैं आपको तीन courses कम से कम एनरोल करके बता देता हूँ ताकि आपको कंफर्म हो जाए। तो उसके बाद आपको यहाँ पर मैं आपको data structure and algorithm का course एनरोल करके बता देता हूँ, तो आप उस पर क्लिक करना। उसके बाद यहाँ पर एकदम free course है और जिसका ड्यूरेशन नाइन वीक्स है, लैंग्वेज इंग्लिश में आ रहा है और एक वीक में चार घंटे पढ़ाई कराएंगे। उसके बाद ये ऐसा certificate मिलेगा आपको जब आपका course कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें क्या-क्या कवर कराएंगे उन, उसकी डिटेल्स यहाँ पर दे रखी है। इंट्रोडक्टरी कंसेप्ट और सॉर्टिंग एल्गोरिथम भी कराएंगे, ग्राफ सर्चिंग भी कराएंगे, ट्री एल्गोरिथम भी कराएंगे। तो दोस्तों, आपके लिए ये course करना तो बहुत ज़रूरी हो जाता है data structure and algorithm का। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सब्सक्राइब पे क्लिक करना है, उसके बाद कंफर्म पे जाके क्लिक करना है और ये आपका सब्सक्राइब हो गया। तो आपको माय डैशबोर्ड पे जाना है और जाके आपको ये data structure and algorithm का course आ गया। तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सपेंड करना है और लॉन्च पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों ये आ गया है आपका course. यहाँ पर आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट मिलेगा और वीडियोस मिलेंगी जिसको आपको देखना है। और ये course आपको NPTEL के थ्रू प्रोवाइड किया जा रहा है, तो बहुत ही अच्छा course है, तो आप इसे ज़रूर देखें। और उसके बाद यहाँ पे कंप्लीटेड, जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन कंप्लीट कर लिया, उसके बाद मेरी वीडियोस पे क्लिक करना है। तो ये पहली वीडियो है, आप इसको देखकर कंप्लीट कर सकते हैं। जैसे ही आपका course कंप्लीट हो जाएगा आपको certificate मिल जाएगा। तो चलते हैं हमारे सेकंड course की तरफ। तो हमारा सेकंड course है इंट्रोडक्शन टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको आपको यहाँ पे सब्सक्राइब पे जाके क्लिक करना है। उसके बाद आपका ये course ओपन हो जाएगा। ये भी बिल्कुल free है और ये भी इंग्लिश लैंग्वेज पे है। इस तरह का certificate मिलेगा आपको जब आपका course कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे course कवर्ड पे, तो यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग कवर्ड कराए जा रहे हैं, इंट्रोडक्शन कराई जा रही है cover, game playing, knowledge, planning. तो आप इसको यहाँ पर सब्सक्राइब पे जाके इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और कंफर्म पे जाके आप इसको, तो ये सब्सक्राइब हो गया। अब आप माय डैशबोर्ड पे जाके एनरोल कर सकते हैं और इसके बाद आप इसको ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना और उसके बाद लॉन्च कर देना। तो ये आपका course यहाँ पे एनरोल हो जाएगा। और जैसे कि ये course खुल गया है तो उसके बाद आपको मार्क एज रीड पे क्लिक करते जाना है। और ये, ये course भी आपको NPTEL के तरफ से ही प्रोवाइड किया जा रहा है। उसके बाद आपको मार्क एज रीड पे क्लिक करते जाना है। तो दोस्तों आप ऐसे ही मार्क एज रीड पे क्लिक करके आप अपना कंप्लीट कर सकते हैं course. जैसे कि मैंने प्रोग्रेस 56.1 प्रोग्रेस हो गई है, जैसे ही आपकी 100% प्रोग्रेस हो जाएगी तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा, यू कंप्लीटेड योर course. उसके बाद आपको certificate मिल जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ आपको किस तरह का certificate मिलेगा। तो जैसे कि ये रहा मेरा इंट्रोडक्शन टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का certificate, जिसका, जिस पर आपका यहाँ पे नाम लिखा हुआ है और आईओएन का tata कंसल्टेंट सर्विस का लोगो लगा हुआ है और सर्टिफाइड डेट लिखी हुई है, आईडी लिखी हुई है। तो चलते हैं हम अब हमारे थर्ड course की ओर, जो कि हमारा है introduction to programming in C. उसके बाद आपको सब्सक्राइब पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको लॉगिन का ऑप्शन मांगेगा तो आप उसको लॉगिन कर लेना और उसके बाद सब्सक्राइब पे क्लिक कर लेना। तो आपका introduction to programming in C का course भी एनरोल हो जाएगा। तो उसके बाद आपको माय डैशबोर्ड पे जाना है और introduction to programming in C पे जाके यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है और लॉन्च कर देना है।
तो दोस्तों आप इसको भी इसी तरीके से course कंप्लीट कर सकते हैं और अपना certificate पा सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि मेरे को मोटिवेशन मिले कि बच्चे मेरी वीडियो देख रहे हैं। और आपको अगर कोई भी डाउट हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, जल्द ही मैं उनके आपको रिप्लाई करूँगा। Thank you.